वैसे जाकर, अगर तुम जीते, तो तुम्हारे लिए सबसे पहले ताली मैं बजाओंगे और अगर मैं जीते, तुम मुझे पता है, कि तुम मेरे लिए ताली ज़रूर बजाओंगे क्योंकि तुम सच्ची मेनद की कदर करते हैं तुम जीति तुम के करत मेरे नाटी काम के टुम एसे भोरे वहाँ तुमारी क्स्ची में कने चरकुम क्या करी सांव कि दुम क्या बात है, इस ताइम साहिरन? औरे कोई टेक्निकल फॉल्ट होगा, इस ताइम को यह हमें क्यूं उलाएगा? नहीं राहूल, कोई तो बात होगी, हमें चल कर ऑफिसर सिंग से मिलना चाहिए हाँ इसा गया? सबी केड़ेट्स, बेस्ट केड़ेट्स टोफी एरिया में एकटे हो जाएं अप्शन ही नहीं है, सब लो कोई भी नहीं है, मैं बोल रहा हूना टेक्निकल फॉल्ट है अरे पर, ऐसे तुम्हें नहीं बुला होता है अरफिसर्ष विष्राम, अब वक्त है हर स्कॉड को उनके लास टास्क देने का दीज्टर्य स्कॉड अपने लास टास्क के लिए इसी वक्त केड़ हो जाए भी पर साफ दिन मेरे साथ इस एकयरमी से बाहर जाना होगा आफिसर्स इस वक्त समय हुआ है 11 बच कर 5 मिनट मैं आप सब को 10 मिनट दे रही हूँ पाकिंग करने के लिए यानि कि 11 बच कर 15 मिनट तक आप सब मुझे यहां पर बिनने चाहिए एक चीज़ और इस टास के दौरान आपके मोबाइल फोन्स आपके कमरे में ही गहेंगें क्योंकि मैं चाहती हूँ कि इस ट्रेनिंग के दौरान आपका सारा ध्यान और फोकुस सिर्फ और सिर्फ ट्रेनिंग पर रहे हैं अगर आप इन दस मिन्टों में अपने फैमिली को इनफॉर्म करना चाहते हैं तो कर सकते हैं और अगर ना कर पाएं तो चिंता करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अक्याड़मी आपके घरवानों को इस बात की इंफॉमेशन दे देगा कि अगर आपके पास सिर्फ दस मिनिट है जो भी कड़ए दस मिनिट से एक मिनिट के बाद आएगा उसे आउटमाटिक ली इस तासिट इस कॉलिफाई कर दिया जाएगा अई मैं क्लिया तो सब्सक्राइब कर दिया जाएगा अमाइ धले ग्री अश्यृक एमाइश साह द्म मैं नटके अंदर सारी पैकिंग करनी है मैं कुछ बूलतो नहीं लीना हाँ अवने गंगवर की पुजा का समान भी तो दिया था जाए तो अव्य जोगए सुरेजी को फोन कर लेती हूं परती रात के तो सुरेजी सो गए होंगे इस वक्त उने फोन करना अब संध्या नहीं अब आरे, पता है, साथ दिन बाद क्या है? हाँ, बेस कहजे ट्रॉफी के लिए उल्टी गिंती शुरू क्या बात है, आफिसर राहूल, आपने तो बेस कहजे ट्रॉफी के लिए कॉंपटेशन और भी टाफ कर दिया है, ट्रॉफी नहीं मिलेगी तो माइपिस नहीं बनेंगे क्या, मैं से रूखे सूखे सपने नहीं देखता, मैं तो बेस्ट वाइफ का सपना देख रहा हूं, ट्रेनिंग पूरी होते ही, सिर्फ तुम्हारे लिए एक टास्क रह जाएग मैं पत्पट ब्या वाला फॉर्मूला अपना ले, सब तक मैं भी सूरज जी की तरह बैस्पती बनने की कोशिश करूंगा, चले मादम, चलो, अपने पाबन लोग मुझे बहुत पसंद है, लेकिन जिस तरह से आप लोग यहां पर आएं, वो मुझे बिलकुल नहीं पसंद आरा, क्या है, क्या है यह सब? कहां जा रहे हैं आप लोग? यदू कहां आप लोग साथ यह खाच साथ दिन के लिए आॉटबॉर ट्रेनिंग पर जा रहे हैं, मेरे और्डर्स मुझे याद दिलाने की ज़रूरत नहीं आपको. आफिसर रोमा, मैंने आप सबसे क्या था कि आप लोग साथ दिन के लिए आउटडोर ट्रेनिंग पर जा रहे हैं जो आपर आपका एक फिजिकल टास्क होगा लेकिन आप सब के सामान को देखकर ऐसा नहीं लगता कि आप ट्रेनिंग के लिए जाएं ऐसा लगता है कि आप किसी विकेशन या पिकनिक पर जा रहे हैं ये कोई मज़ाद नहीं है ट्रेनिंग कैम पर जाने का सबसे पहला नियम होता है कि आप मैं आए एक ट्रेनिंग कैम का सबसे पहला नियम ये होता है कि आपके पास कम से कम पर बेहत जरूरी सामान हो Sir, am I right? Absolutely तच्छ मुझ कमाल की बात है officers कि आप ही के बीच में से एक officer, officer Zakir इन्हें कभी कुछ समझानी की जरूरत नहीं पड़ते ये बिना बोले हर चीज समझ लेते हैं जो अपना homework करके हमेशा मैदान में तयार पाए जाते हैं और एक, आप सब की तरह के officers होते हैं जो हर बार पांचवी कक्षा के बच्चे की तरह सवाल पूछते हैं और फिर भी उन्हें कोई बात समझ भी नहीं आती है हर बार बार रिपीट करनी पड़ती है आप लोग के लिए इस ट्रेनिंग कैम्प पे आप सब के पास सिर्फ एक चोटा सा बैग होगा जिसे हम have a sack कहते हैं और ये बाग आपकी पीट पर आप क्यारी करेंगे इस बाग में आप खाने पीने की चीजें और जादे से जादा वो चीजें ले जा सकते हैं जो आपके लिए बहुत जादा एहमियत रखती हैं और जिनके बना आप एक दिन में नहीं रह सकते हैं मैं आप सब को सिर्फ पंदरा मिनट का और वक्त देती हूँ जाए और जाकर अपने सूट केस से बेकार का समान निकालिए और उतना ही रखिए जितना आप लिजा सकते हैं और जादा है और अगर पंदरा मिनट से एक मिनट किसी ओफिसर ने लेट किया तो उसे इमीड़िटली इस तास दिस्क्वालिफाई कर गिया जाएगा अमा क्या एस सब्सक्राइब गो जा झालिए घले आपके मनोरंजन पर अब नहीं लगीगा कोई ब्रेग स्टापलस के बहतुरीन शोज देखने के लिए लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें स्टापलस यूटूब पेज को